परंबी सिंग उद्धव ठाकरे आर पर्सनिली ट्राइंग तो यूज एवरी सिंगल इंस्ट्रूमेंट ते है लेकिन आज तक में तो कभी खड़ो की नहीं का किसाब क्योंकि हम ऐसा कर रहे थे तो इसलिए हमें विक्टिम है विक्टिम काट लिके खड़ो जाए हाथ में क्या देखते आ रहे हैं खबर या मिलरंज मीडिया ने पिछले कुछ समय से कुछ किने चुने मुतों को ही उठाया है या तो तब्लीकी जमात को या रफैल को या राम मंदिर सुशान सिंग राजपूत इन ही मुतों को इस पीच हमने पहले कोड़र के जीडिपी के करते हैं अब वे चैनल का नाम टीरपी को लेकर ही फ्रॉड में आया है वेहर पब्लिक न्यूज टीवी एक नया रैकेट जो के मुंबाई पुलिस के हमारी क्राइम ब्रांश के हाथ लगा है अनर्थ किया गया है इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये बात सामने आई कि कुछ एक सेंप्लोईज हंसा के जो के बिया आर्सी के साथ काम करते हैं वो इस डेटा को कॉंप्रोमाईज कर रहे थे टेलिविजन चैनल से शेयर कर रहे थे और शेयर करने के बाद उन हाउस होल्ड्स को जिनका डेटा दिया जा रहा था पैसा देकर टी आर्पी को मनुपलेट करने का कारिया किया जा रहा था जानकारी आये जो अब तक इन्वेस्टिगेशन हुआ उसमें तीन ऐसी आइडेंटिटीज रहे या तीन ऐसे चैनल कहूंगा जिनके बारे में हमको जानकारी प्राप्त हुई है एविडेंस प्राप्त हुई है दो तो छोटे चैनल थे एक तो फक्त मराथी और दूसरा बॉक्स सिनेमा और अब हमारे आख जो गुने के इन्वेस्टिगेशन में जो अब सामने आ रहे हैं है और रिपब्लिक टीवी के वहां काम करने वाले लोग या उस कंपनी के डारेक्टर्स या प्रमोटर्स इन्वाल होने के चांसेज है खैर इसके बाद अर्नब ने कैमरा के सामने आकर इसे सिर्फ पदले की भावना बताया है और इस इल्जाम को चनौती देने की बाद भी कही है और इस पर्पस इस प्रस क्रला करने लॉज वैड़ से बाद चांसेज्ड राजपूद कि वेंचिंटार्पार्स इस परांबी सिंग पुटार्स प्रम्भी से अवड़ दाक्रे आपरे, है नौत बेसे हुए ऐसे। बासाने हैं आट आटिया मैंधा, पर दिए प्रम्भी स पहले पचान लेते हैं कि TRP के बारे में और ये कैसा काम करते हैं TRP यानि कि Television Rating Point एक ऐसा उपकरन है जिसके द्वारा ये पता लगाया जाता है कि कौन सा प्रोग्राम ये टीवी चैनल सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है साथ ही इसके लरी किसी भी प्रोग्राम ये चैनल की पॉपुलरिटी को समझने में मत मिलती है यानि लोग किसी चैनल या प्रोग्राम को कितने पार और कितने समय के लिए देख रहे हैं प्रोग्राम की TRP सबसे ज़्यादा होना मतलब सबसे दर्शक उस प्रोग्राम को देख रहे हैं इसके बारे में कुछ अधिक चानकारी अनुंद्यों चक्रबती ने नियूस क्लिकिंग पर अपने शो में दी हमारे देश में broadcast audience research council of India बार्क बोलके company है जिसमें जो channel हैं उनके जो नुमाइंदे हैं सबका एक गड़ जोड है वहाँ पे सब करके rating को ना पा जाता है हर घर में एक rating का मीटर होता है हर घर मतलब चालिस से चवालेस हजार इस वक्त rating मीटर घर है पैनल आप सोच लीजे कि वीकली रेट पर हर हफते चालेस हजार घरों का data उठाती है कि उन घरों में लगबग 1 rats80,000 जो दर्शक हैं उन लोगों ने क्या देखा हर मिनिट इसको देखा जाता है सिरफ कितने लोगोंने कितने देर तक देखा एक मिनिट के अंदर एक दर्शक कौन सा चैनल जादा देर तक देखता है उसी को पूरे मिनिट का रेटिंग मिलता है मतलब अगर आपने कोई भी चैनल 30 से जादा देखा हो एक मिनिट में तो अब पूरा में रेटिंग उसी चैनल को तो मिलना है सबसे जादा आज हम चैनल द्वारा की गई पत्रकारिता का जिकर नहीं करेंगे क्योंकि वह हम पहले ही काफी समय से देखते आ रहे हैं आज बात करते हैं रिपब्लिक चैनल पर मुंबई पुलिस द्वारा लगाए इलसाम के बाद बाकी न्यूस चैनल की प्रतिकिरिया पर अरोप रिपब्लिक टिवी पर यही लगा था कि उन्होंने अपने चैनल को जारा देर दिखाने के लिए पैसे दिये थी ताकि वह नंबर वन तका सके वैसे तो हर चैनल अपने आपको नंबर वन कहता है खाबर के नाम पर उनमें भी वही चलता है जो रिपब्लिक चला रहा है पहले देखते हैं बात द्वारा जारी टियार पी के ताजा आंकडे को इन आंकडों में रिपब्लिक पहले नंबर पर है यह उसे जाम के बाद आज तक ने अरनब पतांच करने शुरू करती रुहित सर्दाना भी अपनी डिबेट में ऐसा करती नजर आई अरनब दी तक का काफी मजाग उड़ा चुकी है अपनी शो में किस तरीके की बाते हुई यह किसी से चुपा है क्या राजस्तान की सरकार ने आज तक एक संभादाता के उपर सचिन पैलेट के मामले में कवरेज को लेकर केस दर्ज करा दिया यह बात किसी से चुपी है क्या लेकिन आज तक ने तो कभी खड़े हो कि यह नहीं का किसाब क् इसके लावा अंजनावम कशप ने भी अपने डिबेट में रिपब्लिक टीवी पर काफी तांचका सी सबसे बड़ी बात जो अपने दर्शकों को बता दे ये बार्ग की कंप्लेंट पर हुआ है और अगर इसको भी सियासी रंग देने की कोशिश करते हैं तो उससे कोई पर्क नहीं पड़ेगा खानून अपने तरीके से चलेगा विद्या 302, 302, 302 मांग रहे थे 400 BC का मामला आ गया सामने आज जब खुद की बारी आई है सवाल पूछने की घड़ी आई है तो सनाटा चा गया है उपर से नीचे तक तमाशा बन कर रख दिया बिल्कुल रिपाबलिक टीवी वो आज सनाटा दिखाई है जहां से सबसे ज़्यादा शोर निकलता है कि कई बार आप देखते होंगे कि हर निउस चैनल एक जैसे ही प्रोग्राम दिखाता है एक जैसी हेडलाइन्स होती है बलकि सारे निउस चैनल एक जैसे दिखते भी है एक जैसी ब्रेकिंग निउस आती है एक जैसी हेडलाइन आती है एक जैसी भाषा होती है यह तरह की व्यापारिक मजबूरी है क्योंकि इससे चैनलों के विग्यापनों की दर तै होती है किसी चैनल को जितनी ज्यादा रेटिंग मिलती है उससे उतने ही ज्यादा विग्यापन मिलते हैं इन विग्यापनों की दर भी रेटिंग के हिसाब से उपर नीचे होती है जितनी ज्यादा टियार पी उतनी ज्यादा कीमत जितनी कम टियार पी उतनी कम कीमत इससे उस चैनल की कमाई यानि revenue पर सीधा प्रभाव पड़ता है और यही business model है जिसने आज हमारी और आपकी पसंद नापसंद को भी एक तरह से hack कर लिया है लेकिन जो नए चैनल है वो रातों रात अमीर बनना चाहते हैं वो रातों रात अपने घाटे को कम करना चाहते हैं वो रातों रात TRP के चार्ट पर नंबर एक पर पहुंचना चाहते हैं और इसलिए कई बार वो shortcut का इस्तिमाल करते हैं TRP चुराने की कुशिश करते हैं मीडिया ने सुशान सिंग राजबूत के केस के बारे में बताया वो भी घंटों डिबेट चलाकर लोग सिर्फ सच सुनना चाहते थे पर ऐसा नहीं मीडिया बाकी मुद्धों को छोड़ दे करोना को पूरी तरह से नजर अंदास कर दिया गया अर्थ्वेवस्ता पर बात बंध हो गई सरकार धीरे धीरे प्राइबटाइलडेशन के और बढ़ रही है बेरुस्तारियों की ना कोई बात कर रहा है ना ही उनकी कोई सुन रहा है मीडिया को अब दिशा तैग करनी चाहिए कि वे किस और जाना चाहता है Bureau Report, Punjab 2D TV